हेलो बच्चे, बेटा आज हम बात करेंगे अपने टेस्ट के SOLUTION की, जो आज हमारा टेस्ट हुआ था बेटा उसके SOLUTION की बात करते हैं। देखो बच्चे, एक एक क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर वन है, उसने बोला सिंप्लीफाई। हमें किसको सिंप्लीफाई करना है? Square root of thirteen plus square root of five bracket square root of thirteen minus square root of five, है ना बच्चे। यहाँ पर सीधा सीधा आपको आइडेंटिटी लग गई है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। आपका आंसर आ गया A square minus B square, तो रूट थर्टीन का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर। बच्चे स्क्वायर में इतनी ताकत, इसने किसको काट दिया बेटा? स्क्वायर रूट को बेटा। तो कितना आ गया आंसर? एट आपका आंसर आ गया फर्स्ट का बच्चे। क्वेश्चन नंबर सेकंड में हम बात करेंगे बच्चे, इसमें भी सिंप्लीफाई करना है। एक्स की पावर थ्री, उसका स्क्वायर रूट, उसकी होल पावर बेटा टू बाई थ्री है ना। अब देखो जरा, स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है मेरे बच्चे? होल पावर वन बाई टू, उसकी होल पावर कितनी है? टू बाई थ्री। तो बच्चे पावर्स की मैं पावर में क्या कर दूंगा? मल्टीप्लाई, और यहाँ से आप आराम से देखेंगे थ्री से थ्री कैंसिल, टू से टू, तो एक्स की पावर वन, आंसर आपके पास आ गया बेटा एक्स। क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ हम चलेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है बेटा टू की पावर जीरो प्लस सेवन की पावर जीरो अपॉन में बच्चे फाइव की power zero. Anything of else power is zero तो answer is one, one plus one upon में वन, आंसर is to आ गया बच्चे इसका। क्वेश्चन नंबर फोर को हम करेंगे बेटा सॉल्व, सिंप्लीफाई आपको करना है। Root three plus root five bracket बच्चे थ्री माइनस रूट फाइव। यहाँ पर आप देखेंगे बेटा मल्टी आइडेंटिटी नहीं लग रही है, A plus B minus B नहीं है क्योंकि इस पर स्क्वायर रूट नहीं है बच्चे, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, three root three minus root fifteen plus इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे थ्री रूट फाइव माइनस के फाइव, ये आपका आंसर आ गया बच्चे इसका। यहीं पर हम इसको छोड़ देंगे, ठीक है जी। चलिए उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर यहाँ तक आपका हो गया तो आप अपनी वीडियो को विराम देके लिख सकते हैं। अब हम यहाँ पर आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की। यहाँ तक मैं रब कर रहा हूँ, फिर क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ हम चलेंगे। आपको एक्सप्रेस करना है इसको मेरे बच्चे 18.48 पे bar in the form of P by Q, है ना बच्चे। तो हम क्या करेंगे, let x equal to 18.48 पे बार, तो x equal to 18.48 48 dot dot dot, ठीक है बच्चे, ये हमने लिख दिया। दो नंबर पे बार था मेरे बच्चे, तो हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई by hundred both side, multiply by hundred both side, तो hundred x equal to hundred into में one eight point four eight four eight dot dot dot, ये आ गया बेटा hundred x equal to one eight four eight, भाई ये डेसिमल है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना, दो डिजिट बाद डेसिमल शिफ्ट हो जाएगा, तो फोर एट डॉट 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 बेटा, इसको बोला इक्वेशन वन, इसको बोला इक्वेशन वन, इसको बोला इक्वेशन टू, इसको बोला इक्वेशन वन। बेटा सब्ट्रैक्ट कर दीजिए बच्चे, इक्वेशन वन फ्रॉम किसमें से बेटा, टू में से, हंड्रेड एक्स माइनस एक्स कितना हो गया बेटा, नाइन्टी नाइन एक्स, इसमें से आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे one eight four eight point four eight dot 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 में से आप माइनस करेंगे one eight point four eight dot dot dot, तो बेटा आपका रिजल्टेंट आंसर आएगा one eight three zero x, ये आ गया नाइन्टी नाइन बच्चे, x equal to one eight three zero upon में नाइन्टी नाइन बच्चे, इसको सिंपलेस्ट आप कर लीजिए तो आपका आ जाएगा सिक्स वन जीरो अपॉन में थर्टी थ्री आपका आंसर आ जाएगा। सिक्स से वो कैंसिल हो रहा है, ठीक है बच्चे, थ्री से आपका कैंसिल हो रहा है बच्चे, ठीक है जी। चलें बच्चे हम आगे, आगे की बात करेंगे बच्चे हम बड़े ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका आसान है, ये हम आपको क्लास में भी सिखा के आ चुके हैं। Represent the square root on a number line, ये आप जानते हैं, ठीक है। तो हम क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करेंगे। सिक्स आपका जो क्वेश्चन है वो आपको मैं क्लास में करा दूंगा, ठीक है जी, और करा भी चुके हैं हम क्लास में आपको। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलेंगे। Eighteen eighty one sorry minus eight cube root two one six मेरे बच्चे प्लस फिफ्टीन, ये बच्चे क्वेश्चन है आपके पास, plus square root of two two five five. इसका मतलब आपको पता है एट्टी वन की पावर वन बाई फोर, आप बोल सकते हैं टू वन सिक्स की पावर वन बाई थ्री, इसे आप बोल सकते हैं बेटा थर्टी टू की power one by five plus square root of two two five बच्चे। यहाँ पर आप बोलो ये किसका होता है, थ्री की पावर फोर उसकी whole power one by four eight, ये होता है बेटा सिक्स की पावर थ्री उसकी whole power one by three plus fifteen, ये होता है बेटा टू की पावर फाइव उसकी होल पावर वन बाई फाइव, ये होता है बेटा टू टू फाइव, ठीक है। यहाँ पर ये आपका क्या आ गई, पावर की पावर से कैंसिल, थ्री की पावर वन, पावर की पावर से कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, पावर की पावर में मल्टीप्लाई कर दी ना बेटा हमने, तो उससे वो कट गया, कैंसिल हो गया। माइनस एट इंटू में सिक्स प्लस फिफ्टीन इंटू में टू बेटा, प्लस यहाँ पर इसका स्क्वायर रूट सोल्व करा फिफ्टीन आ गया, three minus forty eight plus thirty plus fifteen, तो forty five minus forty five, answer आपके पास आ गया बच्चे जीरो आपका आंसर आ गया, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर सेवन का बच्चे। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ अब हम चलेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर एट में देखो उसने क्या बोला, मैं इसको थोड़ा सा क्या कर देता हूँ, साइड हम इसको कर देते हैं थोड़ा सा, ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलेंगे बच्चे हम। क्वेश्चन नंबर एट में उसने क्या बोला है बेटा, हमें find the value of A and B निकालनी है, और वो किसके इक्वल है बेटा, root three plus one upon में, नहीं रूट थ्री माइनस वन है, root three minus one upon में root three plus one equal to किसके बेटा, A plus B root three. इसको आप यहाँ से रैशनलाइजेशन कर दीजिए और रैशनलाइजेशन करके आप मुझे बताइए क्या है, root three minus one upon में root three minus one equal to A plus के बी रूट थ्री बेटा। यहाँ पर ऊपर आइडेंटिटी बन गई बेटा A minus B, A minus B का होल स्क्वायर, नीचे आइडेंटिटी बन गई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बेटा इक्वल टू ए प्लस के बी रूट थ्री। ठीक है बच्चे, आगे बढ़ेंगे हम क्वेश्चंस में आगे चलेंगे। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर आइडेंटिटी ओपन हो जाएगी, ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B बेटा, ठीक है ना, अपॉन में नीचे स्क्वायर से रूट कट गया बेटा, three minus one equal to बेटा आपके पास आ गया ए प्लस के बी रूट थ्री। यहाँ पे स्क्वायर से रूट कट गया इस, तो ये कितना है three plus one minus two root three बेटा अपॉन में three minus one equal to A plus B root three बेटा। देखो कितना हो, three plus one four, four minus two root three बेटा अपॉन में two equal to A plus B root three बेटा। यहाँ से इसके नीचे भी रख देंगे हम फोर अपॉन में two, two root three upon में two A plus B root three बेटा। यहाँ से टू टू जा फोर हो गया, टू से टू कट गया, two minus root three equal to आ गया बेटा ए प्लस के बी रूट थ्री। ठीक है भाई, अब आप यहाँ पे देखो थोड़ा सा मैं इसको थोड़ा सा आप आराम से यहाँ पर आप इसको देख लीजिए, मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ। ठीक है जी, यहाँ पे हम कर देते हैं कि हम यहाँ से अपना क्वेश्चन थोड़ा शिफ्ट कर लेते हैं। यहाँ पे देखो बच्चे अब इसको ये कितना आया, अब कंपेयर कर देते हैं रूट थ्री वाला रूट थ्री से बेटा, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से टू आपकी आ गई। अच्छा यहाँ पे क्या प्लस बी रूट थ्री, यहाँ पर क्या minus one B root three, root three का कोफिशिएंट यहाँ पर बी है, यहाँ पर रूट थ्री का कोफिशिएंट माइनस वन है, तो बी की वैल्यू आ गई बेटा माइनस वन। ये आपका आंसर आ गया। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी, तो आप अपनी वीडियो को आराम से विराम दे के लिख सकते हैं या क्वेश्चन को आराम से दोबारा करके देख सकते हैं। चलिए बच्चे, अब हम बात करेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा, अब हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की भाई।
चलिए समझो बच्चे आराम से, दोबारा इसको हम रब कर देते हैं, शायद कुछ हो गया होगा, हो जाता है, डिजिटल डिवाइसेस कुछ भी हो जाता है। आ जाइए बच्चे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलेंगे। ए इक्वल टू कितना है बेटा, रूट टू प्लस वन। हमें वैल्यू किसकी निकालनी है बेटा, a minus one by A की, है ना। जब ए आपको गिवन है वन बाई ए निकालना है तो पहले वन बाई ए देखो कितना हुआ, वन अपॉन में रूट टू प्लस वन। अब इसको जरा यहाँ से रैशनलाइजेशन कर लीजिए आप, root two plus one into root two minus one upon में root two minus one, one upon में इक्वल टू बेटा root two minus one upon में ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बेटा, वन अपॉन में ए इक्वल टू बेटा root two minus one upon में स्क्वायर से रूट कट गया two minus one, one upon A कितना आ गया मेरे बच्चे टू माइनस वन अपॉन में वन, तो वन अपॉन ए की वैल्यू आ गई बेटा रूट टू माइनस वन। अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है बेटा, a minus one by A की बेटा, ठीक है, का होल स्क्वायर। तो ए की वैल्यू आप इसमें एंटर करिए, ए कितना है मेरे बच्चे root two plus one minus one by A, one by A की वैल्यू आपने यहाँ पर ये निकाल रखी है बेटा। अच्छा माइनस के बाद कोई भी चीज़ रखते हैं तो ब्रैकेट में रखेंगे, रूट टू माइनस वन का पूरे का होल स्क्वायर बेटा। अब हम इसको सोल्व करेंगे यहाँ पर, ये आपका कितना आ जाएगा root two plus one minus root two और माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस के अंदर मल्टीप्लाई कर दी, रूट टू से रूट टू कट गया, उसका होल स्क्वायर। अच्छा वन प्लस वन कितना हो गया बेटा टू, टू का स्क्वायर, आंसर इज फोर। इसका आंसर बेटा आपका फोर आ गया। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, आराम से आप समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है मेरे बच्चे टेन। टेन में देखो उसने क्या बोला है, थ्री बाई फोर की होल पावर सिक्स इंटू बेटा सिक्सटीन बाई नाइन की होल पावर बेटा फाइव इक्वल टू बेटा फोर बाई थ्री की पावर एक्स प्लस टू। बेटा देखो आर एच एस साइड में देखो इधर फोर बाई थ्री की पावर एक्स प्लस टू है, तो बेटा सबको इसको जो है ना क्या बना लीजिए आप एक्स, अ, मतलब फोर बाई थ्री की, फोर बाई थ्री की फॉर्म में आप इसको बना लीजिए, ठीक है बेटा। आप समझो पहले यहाँ पे देखो बनाओ इसको फोर बाई थ्री की होल पावर माइनस सिक्स है ना, यहाँ पे क्या बोल सकता हूँ सिक्सटीन को फोर का भी स्क्वायर और थ्री को नाइन को क्या बोल सकता हूँ थ्री का स्क्वायर, उसकी whole power five equal to four by three की पावर एक्स प्लस टू। तो फोर बाई थ्री की पावर माइनस सिक्स इंटू इसको क्या बोलूंगा बेटा फोर बाई थ्री की पावर टू और पावर की पावर मल्टीप्लाई, तो फाइव इंटू टू कितना हो गया टेन, और फोर बाई थ्री की पावर बेटा एक्स प्लस टू आपका आ गया। यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रही है, बेस सेम है मेरे बच्चे, तो पावर क्या हो गई बेटा माइनस सिक्स प्लस टेन बेटा फोर आ गया, फोर बाई थ्री की पावर बेटा कितना आ गया x plus two, power same, sorry base same है, पावर कंपेयर हो जाएगी बेटा, तो x की वैल्यू कितनी आ गई भाई, माइनस के टू आपका। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अब हम आगे की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ चलेंगे पहले हम, लेकिन यहाँ पर इलेवन आपका आएगा नहीं, थोड़ा सा एक काम करते हैं इस पे थोड़ा सा और, ठीक है जी। चलिए अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे बच्चे, क्या है बेटा, फोर अपॉन में two one six whole power minus two by three plus one upon में टू फिफ्टी सिक्स की power minus three by four plus two upon में टू फोर थ्री की पावर माइनस वन अपॉन में फाइव। पहले तो मैंने माइनस से सबकी पावर प्लस बना ली, टू वन सिक्स की power two by three plus power ये भी ऊपर पहुंच गई बच्चे, टू फिफ्टी सिक्स की power minus three by four plus two into में टू फोर थ्री की पावर वन बाई फाइव। सब मैंने पावर प्लस बना ली बेटा। फोर टू वन सिक्स को मैं क्या बोल सकता हूँ, टू वन सिक्स किसकी पावर होती है, सिक्स की पावर थ्री होती है, सिक्स की पावर थ्री उसकी power two by three. Two fifty six किसकी पावर होती है बेटा, फोर की पावर फोर उसकी होल पावर, अच्छा प्लस में आएगी बेटा यहाँ पर पावर, क्योंकि मैं नीचे से ऊपर लिया बेटा उसको, यहाँ थोड़ा सा मैंने गलत लिख दिया था। अब यहाँ पर आएगा three by four plus two into में two forty three, two forty three किसकी पावर हो गई मेरे बच्चे, थ्री की, तो थ्री की पावर हो गई बेटा थ्री की पावर फाइव, उसकी होल पावर मेरे बच्चे वन बाई फाइव। पावर से पावर मल्टीप्लाई करोगे, थ्री से थ्री कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल, फाइव से फाइव कैंसिल, तो ये कितना फोर इंटू में सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स प्लस फोर की पावर थ्री कितना हुआ मेरे बच्चे सिक्सटी फोर प्लस टू थ्री जा सिक्स, फोर की पावर सिक्स बताओ कितना हुआ, छः छः चौबीस और दो चार छः चार के बारह, one forty four plus seventy, answer two one four, ये आपका इसका आंसर आ गया बच्चे। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन तक बच्चे हमारे कंप्लीट हो गए। अब हम नेक्स्ट, आप अपनी वीडियो को पहले यहाँ पर विराम देके क्वेश्चन को लिखना चाहे लिख सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बच्चे, फिर थर्टी। चलिए मैं इसको यहाँ से रब कर दे रहा हूँ आराम से। आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप देखेंगे बच्चे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उसने क्या बोला है, प्रूव that, आपको प्रूव करना है।
टू की पावर थर्टी प्लस टू की power twenty nine plus two की पावर ट्वेंटी एट अपॉन में टू की पावर थर्टी वन प्लस टू की पावर थर्टी माइनस टू की पावर ट्वेंटी नाइन इक्वल टू बेटा आपको लाना है सेवन बाई टेन। हम आर एच एस साइड आप सॉरी एल एच एस साइड हम लेके चल रहे हैं। टू की पावर थर्टी प्लस टू की पावर ट्वेंटी नाइन प्लस टू की power twenty eight divided by two की पावर थर्टी वन प्लस टू की पावर थर्टी माइनस टू की पावर ट्वेंटी नाइन। ऊपर से देखेंगे बच्चे पावर क्या आ रही है, मिनिमम कॉमन टू की पावर ट्वेंटी एट, टू की पावर टू प्लस टू की power one plus one divided by, नीचे से आप बताएँगे लोएस्ट पावर क्या कॉमन आ रही है, टू की पावर ट्वेंटी नाइन, टू की पावर मेरे बच्चे यहाँ पर क्या बच गया टू, भाई ट्वेंटी नाइन में से थर्टी वन में से ट्वेंटी नाइन चला जाएगा तो क्या बचेगा टू प्लस टू की पावर वन माइनस टू की पावर ओनली वन नहीं बचेगा, यहाँ पर सिर्फ ओनली वन बचेगा, टू की पावर कुछ नहीं बचेगा। ठीक है बेटा। अब आप देखेंगे भाई यहाँ पे देखो इन दोनों को पहले बात करें तो डिवाइड हो रहा है, बेस सेम है तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी टू की power twenty eight minus twenty nine. ठीक है बेटा, टू की पावर फोर, टू की power two four, four plus three, four plus three कितना हो गया सेवन अपॉन में टू की power two four, four plus two six, six minus one कितना हो गया बेटा फाइव। अब यहाँ से क्या बचा टू की पावर माइनस वन इंटू में सेवन बाई फाइव, पावर नीचे आके बेटा प्लस हो गई तो फाइव टू जा कितना हो गया टू इंटू में फाइव, तो आंसर आ गया बेटा सेवन बाई टेन आपका आंसर आ। चलें हम आगे, आगे बढ़ते हैं बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं भाई, आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा question number thirteen, find the value of A and B. A and B की हमें वैल्यू निकालनी है और क्या है मेरे बच्चे two minus root five divided by two plus three root five equal to बेटा root five A plus B, इसकी आपको वैल्यू निकालनी है। तो हम क्या करेंगे हम बच्चे two minus root five upon में बेटा two plus three root five को रेशनलाइजेशन कर देंगे, two minus three root five upon में two minus three root five equal to बेटा root five A plus B. Multiply करिए बेटा कितना है टू टू जा फोर माइनस सिक्स रूट फाइव, यहाँ पे आप करेंगे माइनस टू रूट फाइव बेटा प्लस थ्री फाइव जा फिफ्टीन, मल्टीप्लाई करी बेटा हमने, यहाँ पे नीचे आइडेंटिटी बन गई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बेटा equal to root five A plus B. बेटा फोर प्लस फिफ्टीन कितना हुआ ट्वेंटी माइनस, सॉरी ट्वेंटी नहीं हुआ बेटा नाइनटीन, नाइनटीन भाई nineteen minus eight root five divided by two का स्क्वायर फोर और नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ठीक है बेटा, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव इक्वल टू बेटा आपका हो गया यहाँ पर रूट फाइव ए प्लस के बी, तो कितना हुआ nineteen minus eight root five upon में माइनस के forty one equal to root five A plus B. यहाँ पे हम इसे बोलेंगे नाइन अपॉन में माइनस, दोनों के नीचे अलग लिख देंगे, इसके नीचे लिखेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus eight root five upon में forty one equal to root five A plus B बेटा। अब देखेंगे यहाँ पे बच्चे रूट फाइव इसके पास है, रूट फाइव इसके पास है, तो ये हो गई ए की वैल्यू यहाँ से, तो ए की वैल्यू आपके पास आ गई एट बाई फोर्टी वन, ठीक है बेटा। तो ये बी की वैल्यू कंपेयर हो गई यहाँ से, तो बी की वैल्यू आ गई बेटा minus nine by forty one, ये आपका आंसर आ गया, ए की वैल्यू बच्चे और बी की वैल्यू आपका आंसर आ गया। तो यहाँ तक आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन कंप्लीट हो गया है। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। आराम से आप समझेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपका बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्लास में भी हम आपको करा चुके हैं। आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, x की पावर a upon में x की पावर b की whole power a plus b, x की पावर b upon में x की पावर c की whole power b plus c, x की पावर c upon में x की पावर a की whole power c plus a, ठीक है बेटा। अब यहाँ पे देखेंगे पहले आपका हो गया x की power a minus b, base same है, डिवाइड हो रहा है, पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, x की पावर b minus सी उसकी whole power b plus c, x की पावर c minus ए उसकी होल पावर c plus, यहाँ से पावर की पावर मल्टीप्लाई तो आइडेंटिटी लग गई a square minus b square, b square minus c square, c square minus a square, multiply हो रहा है बेटा, बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएगी, तो आपका आंसर आ जाता है इसका ए स्क्वायर से A square cancel, B square से बी स्क्वायर, सी स्क्वायर से सी स्क्वायर, एक्स की पावर जीरो, आंसर is one बच्चे, ठीक है जी। चलिए भाई अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ चलेंगे बेटा। फिफ्टीन उसने क्या बोला है आपसे, फाइव की power x minus three into three की power two x minus eight है ना, इक्वल टू कितना है बेटा टू टू फाइव। अच्छा मैंने आपको बताया था जब भी बड़ा नंबर होता है और ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसमें इधर मल्टीपल है दो नंबर्स का, तो हम एलसीएम लेते हैं, तो कितना है three seven five three twenty five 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 one जा, तो ये कितना हो गया बेटा x minus three into three की power two x minus eight, यहाँ के अकॉर्डिंग कितना है थ्री का स्क्वायर इंटू फाइव का स्क्वायर। देखो बेटा बेस सेम है, पावर कंपेयर कर देंगे, फाइव की power x minus three, five की पावर टू, तो x minus three equal to में टू बेटा, ऑन कंपेयरिंग तो एक्स की पावर कितना आ गया three, x sorry x equal to कितना आ गया थ्री प्लस टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा फाइव। यहाँ तक आपका आंसर आ गया होगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक का। चलें बच्चे हम आगे चलिए इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और फिर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करेंगे, उनके आंसर्स भी आप देख लीजिए कैसे निकालने हैं क्या। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में बोला है उसने वन अपॉन में three minus root eight plus, sorry minus, minus है, माइनस है ना, माइनस वन अपॉन में root eight minus root seven plus one upon में बेटा root seven minus root six minus one upon में root six minus root five minus one upon में root five minus two equal to बेटा फाइव। अब हम क्या करेंगे बेटा, यार सबको हम अलग अलग लेके चलेंगे, अलग अलग पहले रैशनलाइजेशन करेंगे। वन अपॉन में थ्री माइनस रूट एट का रैशनलाइजेशन करिए, कितना आया three plus root eight upon में थ्री प्लस रूट एट, तो इसको हम क्या बोलेंगे बेटा, three plus root eight upon में नीचे आइडेंटिटी लग गई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो कितना हुआ बेटा three plus root eight upon में बेटा नाइन माइनस एट, स्क्वायर से रूट कट जाएगा, ये कितना है बेटा three plus root eight. First को रैशनलाइजेशन करने के बाद आपका है थ्री प्लस रूट एट। अब हम इसको करेंगे root eight minus root seven को इंटू कर देंगे बेटा root eight plus root seven upon में root eight minus root seven, ऊपर आ गया root eight plus root seven, यहाँ पर आप आइडेंटिटी लग गई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बेटा, स्क्वायर से रूट आपका कट गया तो root eight plus root seven ये आपका आ गया सिंपलेस्ट हो गए, क्योंकि एट माइनस सेवन नीचे वन बच जाएगा, है ना। चले भाई, या एक स्टेप और आप लिखना चाहें लिख सकते हैं, root eight plus root seven upon में एट माइनस सेवन, तो ये आपका बच गया रूट एट प्लस रूट। ऐसे ही बेटा अब आप इसको करेंगे वन अपॉन में root seven minus root six, आप इसको रैशनलाइजेशन आप करेंगे तो ये हो जाएगा root seven minus root six upon में रूट सेवन, सॉरी प्लस आएगा यहाँ पर बेटा, यहाँ भी प्लस आएगा, वो जल्दबाजी में थोड़ा सा हो गया, ठीक है जी। तो root seven plus root six upon में नीचे आइडेंटिटी बन गई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बेटा, स्क्वायर से रूट कट गए, root seven plus root six upon में सेवन माइनस सिक्स आपका आ गया रूट सेवन प्लस रूट, ठीक है बेटा। अब हम करेंगे वन अपॉन में root six minus root five, root six plus root five upon में root six plus root five, root six plus root five, A minus B A plus B, A का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ए स्क्वायर से ये कट गया बेटा, root six plus root five divided by six minus five root six plus root five upon में वन, तो वही है बच्चा बस आपका, ठीक है ना। चले वन तो लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब वन अपॉन में रूट फाइव माइनस टू, तो जब आप इसको रेशनलाइजेशन करेंगे तो कितना हो जाएगा, root five plus two, root five plus two, root five plus two upon में A minus B A plus B, A का स्क्वायर माइनस बी का square, root five plus two upon में स्क्वायर से रूट कट गया, five minus four, root five plus two upon में वन, तो आपका बच्चे यहाँ तक सॉल्व हो गया। अब मैं वैल्यू उठाऊंगा और इसमें पुट कर दूंगा, आराम से आपको समझना है। यहाँ पर मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, इसको आपने सॉल्व करके वैल्यू कितनी आ गई, थ्री प्लस रूट एट। इसको सॉल्व करके आपकी वैल्यू आ गई root eight plus root seven, minus है तो माइनस के बाद ब्रैकेट यूज करूंगा, root eight plus root seven, फिर प्लस इसको सॉल्व करके आपकी वैल्यू यहाँ से आ गई root seven plus root six. इसको सॉल्व करके आपकी वैल्यू आ गई बेटा माइनस, क्योंकि माइनस है तो ब्रैकेट यूज करूंगा, root six plus root five, और बेटा इसको सॉल्व करके आपकी वैल्यू आ गई प्लस प्लस कितनी, रूट फाइव प्लस टू बेटा। अब देखिए जरा, three plus root eight minus root eight minus root seven plus root seven plus root six minus root six minus root five plus root five plus two, root five से रूट फाइव, रूट सिक्स से रूट सिक्स, रूट सेवन से रूट सेवन, रूट एट से root eight, three plus two answer is five आपका आंसर आ गया। यहाँ तक आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ चलेंगे। आप इसको अपनी वीडियो को विराम देके लिख सकते हैं, ठीक है जी। चलिए बच्चे आराम से समझेंगे बच्चे क्वेश्चन बड़े ध्यान से। Question number seventeen, eighty one by sixteen whole power simplify करना है, minus three by four into twenty five की power twenty five by four के whole power minus three by two divided by five by two की पावर माइनस थ्री। सबसे पहले पावर सारी नेगेटिव है, पावर को सबको पॉजिटिव। सिक्सटीन बाई एट्टी वन की whole power three by four ठीक है बेटा, फोर बाई ट्वेंटी फाइव की whole power three by two divided by two by five की होल पावर थ्री। अब हम क्या करेंगे, इसको क्या बोलेंगे बच्चे हम, पावर फोर में, और ये भी पावर फोर में, टू की पावर फोर डिवाइडेड बाय थ्री की पावर फोर, उसकी whole power three by four. इसको हम क्या बोलेंगे, पावर टू में, टू की पावर टू, टू की पावर टू और फाइव की पावर टू, उसकी whole power three by two. अच्छा डिवाइड है पहले, डिवाइड है, डिवाइड को मल्टीप्लाई मिलाएंगे तो ये चेंज हो जाएगा फाइव बाई टू की पावर थ्री। ठीक है बेटा, मल्टीप्लाई में बना दिया है उसको, पावर की पावर मल्टीप्लाई, टू की पावर फोर इंटू थ्री की पावर फोर, थ्री की पावर फोर इंटू उसकी whole power three by four, यहाँ पे भी टू की power two into three by two, five की power two into three by two into five की पावर थ्री अपॉन में टू की पावर थ्री, टू से टू, टू से टू, फोर से फोर, फोर से फोर, टू की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री, टू की पावर थ्री, फाइव की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर थ्री, टू की पावर थ्री, मल्टीप्लाई में ये कैंसिल हो गया बेटा, सिर्फ क्या बचा, टू की पावर थ्री अपॉन में थ्री की पावर थ्री, तो आपका आ गया एट अपॉन में ट्वेंटी सेवन, ये आपका आंसर। तो यहाँ तक आपका पेपर सॉल्व हो गया है बच्चे। अच्छे से जिसका जो भी क्वेश्चन में डाउट्स हो उसको आप एक बार करके देख लीजिए। चलिए।